हलो मेरे प्यारे दोस्तों आपने अगर अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज लाल वाले बटन को दबागर सस्क्राइब पर ले और घंटी का बटन भी दबाए ओके धन्यवाद मेरे प्यारे दोस्तों हलो मेरे प्यारे दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि अपने केमरे से रिकोर्ड किये हुए वीडियो को आप किस प्रकार एडिटिंग करके उसे एक एक्शन मूवी जैसा रूप दे सकते हो एक मूवी में जो गाना आता है उसे प्रकार आप किस प्रकार उस वीडियो को आ एडिट किया जाता है तो मैं आपको बता दूँ कि इसकी जानकारी के लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा अगर आप पूरा वीडियो नहीं देखोगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा तो प्लीज प्लीज आप वीडियो पूरा देखे तो सबसे प आपको Power Director में ले चलता हूँ तो आपको Power Director पर Click करना है जिसे आप Power Director पर Click करेंगे Power Director Open हो जाएगा तो यह देखो Power Director Open हो रहा है और आप आसान तरीके से एक शांदार एडिटिंग करके शांदार वीडियो editing करके आप अपने वीडियो को बना सकते हैं तो यह देखो मैंने यह पहले से भी इन project पर व्रक करके मैंने यह video बनाए हैं तो मैं आपको एक new project से start करके बताता हूं कि आप किस प्रकार एक अच्छा एक बहुत ही खुब सूरत video editing कर सकते हो तो सबसे पहले आपको new project पर click करना है new project पर click करते ही आपको 16.9 और 9.16 दिया हुआ है और यह अलग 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 वे में है तो आपको 16.9 select करना है तो आपको select करके ok कर देना है जैसे आप select करके ok करोगे आपके सामने यह window खुल जाएगी तो आपको सबसे पहले ध्यान में रखना है कि जिस्ट जगह आपका वीडियो उस वीडियो में जाकर उस folder में जाकर आपको उस वीडियो को select करना है तो मैंने वो वीडियो मेरे downloads में है तो मैं downloads में जाकर click कर लेता हूं और यह यहाँ पर आ जाएगा तो यह मेरे को इस वीडियो को edit करना है तो यह देखो यह वीडियो यहाँ पर इस line में आ गया है तो इस पर यहाँ पर click कर देते हैं और यहां से बेक हो जाते हैं तो बेक होते ही अब मैं आपको एक simple सी एक चीज और बताता हूं तो आपको इस पर click करना है जैसे आप इस पर click करोगे तो अगर आपको इस वीडियो की voice रखनी है तो आपको यहाँ पर click करके और यह pencil का चिन आरा है उस पर click करके आप यहाँ से volume बढ़ करके और ऐसे कम करके okay कर दो और आपको दूसरी steps क्या करना है यहाँ जीजिक का चीन आ रहा है उस पर click करके आपको यहाँ पर music में जाना है और चो music आपको अच्छा लगे आपको वह music इस layer में set करना है तो आपको मेरा सबसे best song जिस folder में है मैं उस folder में जाओंगा और आपक प्रशन तो मैं इसमें जाता हूं और मैं यहीं देदेता हूं चलो देशी देशी वाला ही देदेता हूं तो यह मैंने क्लिक किया और इस प्लस के चिन पर click करते ही यह वीडियो मेरा वीडियो यहाँ पर आ गया तो आपको simply करना कुछ नहीं यह बस ऐसे करना है और इसको य हाई कर दो जिससे यहां पर नोर्मल रहती है तो यह मैंने फुल कर दी 200 और ओके कर दी तो अब क्या करना है कि जिता आपका वीडियो है ना उत्ता ही आपका म्यूजिक भी रहना चाहिए तो यह एक्स्ट्रा जो म्यूजिक आ रहा है आपको इसको काटना है और यह आप आस तरीके से अपने वीडियो को एडिट करते कर सकते हैं और एक एक्शन वीडियो बना सकते हैं एक अलग अलग डिजाइन अपने वीडियो में दे सकते हैं तो करप्या आप वीडियो को पूरा देखें आगे और स्टेप्स हैं वह और भी इंपोर्टेंट स्टेप्स हैं तो आगे पूरा देखे वीडियो को तो यह देखो यह आ गया तो यहां तक यह वीडियो आ गया तो अब देखो आपके वीडियो में सौंग भी लग गया है और अब आपको क्या करना है कि अपने वीडियो में एक्शन सूज डालने है अलग अलग टाइप से आपका वीडियो कैस प्ले हो तो सबसे पहले आपको जो यह नीली वानी लंबी लाइन दिख रहे हैं इसको ऐसे आगे की तरफ लेना है और आपको यह पर जैसे यह यहाँ पर आ जाएगी तो आपको इस पर क्लिक करोगे तो यह लेयर में केड हो जाएगा और यह जो पैंसिल की जो नीचे वाला बटन है जो कटका आपको इस पे ओके करना है ओके करते ही ये देखो ये एक अलग सी फिलिम सी बन जाएगी फिर इसको थोड़ा आगे करोगे तो फिर ये एक अलग सी फिलिम बन जाएगी ऐसे करते करते आपको जितनी दूरी में आप ये फिलिम देना चाते है उतनी दूरी म के लिए इस फ्लिम्स पर करना है तो इसमें मैं सबसे पहले एफेक्ट देना चाहता हूं यह वाला फ्लिम स्क्रोल तो यह मैं इसमें फ्लिम स्क्रोल वाला यह दे देता हूं यह पहला इफेक्ट्स आ गया और इसमें इस दूसरी फ्लिम्स में मैं यह वाला यह वाला दे देत आपको जो भी अच्छा लगया वो दे दो तो मैं इसमें ये दे देता हूं नहीं ये दे देता हूं तो ये क्लिक तो ये फिलिम्स पर आगए अब आपको यहां से सिंप्ली बेक होना है बेक होने के बाद में अब आपको क्या करना है ये हो गया तो अब आपको इस जो ये लं सबसे बेस्त लगे आप इसमें अलग इसमें देना चाते हैं तो एक कहिसे अब इस में अलग देना चाहते आप कुछ अलग देना चाते हो जैसे आप इसमें अलग इफेक्ट देना चाहते हो जैसे तो आप इसमें अलग इफेक्ट दे सकते हो जो इफेक्ट आपको सबसे बेस्ट लगे आप वो इफेक्ट दो तो आप जैसे तो यह मैंने इफेक्ट दे दिये तो यह मैंने अलग अलग इफेक्ट मैंने अपने वीडियो में दे दिकता हूं तो यहां से आप इसे यहां से भी चला सकते हो तो यह को यह चलने लगा यह जाँ में इसेसे डमपिंग कर रहा हूं और यह देख फ्लिम लाइक स्टेक्शन में ये आ गया और जैसे अब ये जैसे जैसे वीडियो जाता जाए گा विविसे यह अब देखो यह इस वीडियो में अलग इफेक्ट सा गया यह क्या इसमें चले Igor तो थोड़ा स्टार हो तो से आपको यह यह जू में in हो गया इसमें जूम आउट का भी आता है तो ये ज्यादा बड़ा हो जाता है तो ये आप आसान तरीका है ये आप अपनी फोटो को एडिट कर सकते हो और इसमें ये अलग-अलग लेयर्स भी है तो वो अगर आप अगर इसका नेक्ट वीडियो चाहते हो तो प्लीज हमारी यू प्रोसेज कैसे करना है सुरी मैं वह भूल किया था तो मैं वह आपको बता दूँगी इस वीडियो को प्रोसेज कैसे करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है और प्रोसेज कर देना है इस पर क्लिक करके प्रोसेज करना है और सेटू गैलेरी यहां पर क्लिक करके प्रोसेज और प्रोसेश्ट करने के बाद में यह ऑके हो जाएगा और यह प्रिपेरिंग हो रहा है जैसे हो जा